सुप्रभात बच्चों, आज हिंदी साहित्य की कक्षा में फिर से आपका स्वागत है। बच्चों, पिछली कक्षा में हमने कुंडली चार तक पढ़ाई कर ली थी। आज हम पाँच, छः और सात का अध्ययन करेंगे। चलिए आरंभ करते हैं। पांचवी कुंडली है, रहिए लटपट काट दिन बरु घामे मा सोए, चाह न बाकी बैठिए जो तरु पतरो होए। जो तरु पतरो होए एक दिन धोखा धोखा दई है, जा दिन बहे बयारी टूटी सब जर से जई है। कह गिरिधर कविराय छाह मोटे की गहिए, पाती सब झर जाए तो छाया में रहिए। इसके कुछ शब्दार्थ है, लटपट मतलब खराब समय, घामे धूप, तरु पेड़, बहे चले, जर जड़, पाती पत्तियाँ, बरु चाहे, छाह मतलब छाया, पतरो पतला, बयारी मतलब हवा, छाह मतलब छाया मैंने बताया, तऊ तब भी, झरी झर जाना। इस कुंडली में कवि गिरधर जी कहते हैं, वो चेतावनी देते हैं, एक सलाह देते हैं कि हमें पतले कमज़ोर पेड़ के नीचे बैठकर कभी भी विश्राम नहीं करना चाहिए, क्योंकि पता नहीं वह पेड़ टूटकर कब गिर जाए और हमें हानि पहुंचा दे। कवि कहते हैं कि हमें बुरे दिन हर हर तरह से काट लेने चाहिए, भले हमें खुले आकाश में ही क्यों ना सोना पड़े, वह अधिक अच्छा रहेगा, लेकिन हमें किसी भी कमज़ोर पेड़ के नीचे आराम नहीं करना चाहिए, क्योंकि पतला पेड़ किसी दिन धोखा दे सकता है। यदि किसी दिन तेज़ हवा का झोंका आया तो वह जड़ से टूटकर पृथ्वी पर गिर जाएगा। गिरधर जी कहते हैं कि किसी मोटे पेड़ की छाया में विश्राम करना चाहिए। मोटे पेड़ की यदि सारी पत्तियाँ झड़कर पृथ्वी पर गिर भी जाती हैं तब भी हमें विश्राम करने में कोई बाधा नहीं आएगी, क्योंकि कुछ न कुछ छाया तो मिल ही जाएगी। अगर इसी को हम लोग किसी और रूप में देखें तो कह सकते हैं कि हमें हमेशा बड़े और महान व्यक्ति का ही आश्रय लेना चाहिए, उसी से मदद मांगनी चाहिए, उससे हमें किसी प्रकार की हानि नहीं हो सकती। अगर हम किसी कमज़ोर व्यक्ति से मदद मांगने जाएंगे तो उसके पास है क्या जो हमारी मदद करेगा, और अगर है भी तो हो सकता है कि अगर ज़रूरत पड़ी, अगर वो खुद कमज़ोर पड़ेगा तो वो हमसे जो हमें जो मदद कर रहा है वो हमारी मदद भी छीन लेगा। इसलिए हमेशा हमें ऐसे व्यक्ति की मदद लेनी चाहिए जो मजबूत हो। बच्चों, अब दूसरी कुंडली है, पानी बाढ़े गांव नाव में, घर में बाढ़े दाम, दो हाथ उलीचिए यही सयानो काम। यही सयानो काम राम को सुमिरन कीजै, पर स्वार्थ के काज शीश आगे धर दीजै। कह गिरधर कविराय बड़ेन की यही बानी, चलिए चाल सुचाल राखिए अपना पानी। इसके कुछ शब्दार्थ हैं, उलीचना मतलब बाहर फेंकना, सुमिरन मतलब याद, दो मतलब दोनों, सयानो मतलब सयाना मतलब समझदार आदमी, बड़ेन मतलब बड़े लोगों अर्थात बुद्धिजीवी लोग, अपना पानी मतलब अपना स्वाभिमान बनाए रखना चाहिए, सयानो मतलब बुद्धि बुद्धिमान या बुद्धिमत्तापूर्ण जो कहिए, पर स्वार्थ मतलब दूसरे की भलाई, सुचाल मतलब अच्छी चाल, और याही मतलब यही। कवि जी ने इसमें नीतिगत नीतिगत बात बताई है कि यदि नाव में पानी बढ़ता है और घर में धन दौलत आवश्यकता से अधिक बढ़ जाती है तो इन दोनों को हमें दोनों हाथों से बाहर निकाल देना चाहिए। यही सज्जन लोग लोग, लोगों की सज्जनता है। अब कवि कहते हैं कि अच्छे लोगों को कवि गिरधर जी अच्छे लोगों को नीतिगत राय देते हुए कहते हैं कि यदि नाव में पानी भर जाए और घर में धन दौलत अधिक हो जाए तो पानी और धन को दोनों हाथों से बाहर निकाल देना चाहिए। ऐसा बुद्धिमान लोग करते हैं। धन दौलत का उपयोग दूसरों की भलाई में करना चाहिए। कवि कहते हैं कि दूसरों की भलाई करने में हमारा अगर सब कुछ चला जाए तो भी सोचने विचारने वाली बात नहीं है, सोचने की ज़रूरत नहीं है। भगवान का स्मरण करते हुए तथा परोपकार करते हुए हमें तब सारा जीवन व्यतीत करना चाहिए, ऐसा बुद्धिमान लोग कहते हैं। हमें अपना जीवन स्वाभिमान और सम्मान के साथ सज्जन लोगों की तरह धार्मिक भावनाओं के साथ सहृदयता से व्यतीत करना चाहिए, जो दूसरों के लिए भी अनुकरणीय हो, दूसरे लोग भी हमें देखकर उसी तरह का व्यवहार करने लगें। क्योंकि नाव में अगर पानी बढ़ जाए तो नाव डूबने की आशंका रहती है और घर में अगर धन दौलत अधिक हो जाए तो लोगों के व्यवहार में परिवर्तन आ जाता है, वो गलत रास्ता पकड़ सकते हैं। इसीलिए कवि ने ऐसा कहा है कि इनके बढ़ने पर हमें दोनों हाथों से इसे बाहर निकाल देना चाहिए। बच्चों, अगला श्लोक कुंडली है। राजा के दरबार में जइये समया पाए, साईं तहाँ न बैठिए, जह को दोये उठाए, जह को दे उठाए, बोल अनबोले रहिए, हंसिए नहीं हाय, बात पूछे ते कहिए, कह गिरधर कविराय, समय सो कीजै काजा, अति आतुर नहीं होए, बहुरी अनखई है राजा। इसके कुछ शब्दार्थ हैं। समया पाए मतलब अनुकूल समय पाकर, उचित समय पर, दे उठाए कोई उठा दे, हहाए जोर से ठठा कर, बहुरी पुनः, तहाँ उस स्थान पर, अनबोले मतलब शांत, काजा मतलब कार्य, अनखई है मतलब क्रोधित होना। इस कुंडली में कवि गिरधर जी ने नीतिगत बातों का, का उल्लेख करते हुए कहा है कि राजा के दरबार में एक सामान्य व्यक्ति को उचित समय मिलने पर ही जाना चाहिए और एक अच्छे व्यक्ति की तरह उठना बैठना चाहिए। कवि गिरधर जी कहते हैं कि राजा के दरबार में एक सामान्य जन को उचित समय पर जाना चाहिए और ऐसे स्थान पर नहीं बैठना चाहिए जहाँ से कोई व्यक्ति आकर अपमानित करके उठा दे। ऐसे स्थान पर शांत होकर चुपचाप गंभीर भाव से बैठना चाहिए और ठहाका मारकर जोर जोर से नहीं हंसना चाहिए। यदि यदि राजा के दरबार में कोई बात पूछी जाए, अगर आपसे कोई बात पूछी जाए तभी आप उसको उसका उत्तर देना चाहिए।
और सभी समय सभी कार्य समय के अनुसार ही होना चाहिए। किसी भी बात पर जब राजा राज दरबार में आतुर, किसी भी बात पर हम लोगों को राज दरबार में आतुरता मतलब व्याकुलता नहीं दिखानी चाहिए, जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, गंभीरता के साथ रहनी चाहिए। यदि इन सब बातों पर ध्यान दिया जाएगा तो ध्यान अगर ध्यान नहीं देंगे तो राजा बहुत क्रोधित होंगे और हो सकता है कि हम लोगों को इसका दंड भी भुगतना पड़े। इसलिए जब भी राजा के दरबार में जाएँ तो हमें एक अच्छे सज्जन व्यक्ति का व्यवहार करना चाहिए। बच्चों, यहाँ राजा के दरबार का मतलब ये नहीं है कि राजा के दरबार में ही जब जाएँ, हम कहीं भी जाते हैं तो हमें उचित व्यवहार ही करना चाहिए। बच्चों, ये हो गई कुंडलियों की व्याख्या। अब अगली कक्षा में हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। आज कक्षा को यहीं विराम देते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।